स्ट्रॉबरी का प्लांट काफी ज़्यादा यूनिक है, बहुत कम समय में आपको धेरो स्ट्रॉबरी दे देता, ये देखिए हमारी स्ट्रॉबरी लगने स्टाड हो गई, चलिए काट कर देखते हैं कितनी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी है ये स्ट्रॉबरी को 3 तरीके से ग्रो किया जा सकता है तो पूरी वीडियो एंड तक देखना ताकि मैं आपको सारे मैंतर शेयर कर सकूँ और काफी टिप्स और ट्रिक्स भी शेयर करूँगा ताकि आपके स्ट्रॉबरी काफी ज़्यादा आए तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप मैं से किसको स्ट्रॉबरी खाना काफी ज़्यादा पसंद है सबसे पहले अगर आप अपने प्लांट को हैल्दी रखना जाते हैं तो आपको कुछ इस तरीके के स्मॉल स्मॉल पॉट्स और लंबे लंबे पॉट्स सेलेक करने होगे और स्ट्रॉबरी काफी ज़्यादा एक साथ ग्रो करनी होगी क्योंकि इनके अंदर पॉलिनेशन होगा और पॉलिनेशन से ही आपको बहुत सारी स्ट्रॉबरी मिलेगी strawberry की plant को winter की sunlight बहुत अच्छे लगती है और summer की बिल्कुल भी sunlight अच्छे नहीं लगती है तो ऐसी जगे आप select करके रखें जहाँ पर summer में कम दूप मिले और winter में full day of sunlight मिले तो आपको बहुत सारी धेरो strawberries मिलने वाली है मैं तो दोस्तो हर दिन एक दो strawberry खाई लेता हूँ क्योंकि मेरे पास काफी ज़दा strawberry की plant से और मैं हर दिन harvest करता ही रहता हूँ यहाँ पर भी आप देख सकते हमने 3 strawberries को harvest कर लिया काफी ज़दा healthy और कुछ अगर mature हो जाती है तो वो और भी ज़दा मीठी लगती है strawberry plant को fertilizer कैसे देना है पानी कितना देना है sunlight कितनी देनी है सारी explain करता हूँ चलिए दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते है आप strawberry को तीन तरीके से grow कर सकते हैं से पहला method है अब live plant मंगा लीजिए seller से जिसके number में description में डाल दूँगा order करने के बाद nearly मुझे one week तक wait करना पड़ा उसके बाद मेरे सारे plants एक healthy way में मेरे पास आई गए अब यहाँ पर इनकी packing भी काफी ज़दा अच्छी है फटाफट से हम लगा देते हैं और soil mix बना देते हैं nutrition से भरी भी soil बहुत अच्छी रहती है तो normal यहाँ पर हमने 50% soil ली है nearly 25% हमने cocoa पीट लिया है और 25% हमने vermicompost लिया है बहुत अच्छा soil mix है बहुत सारे plant में काम आता है plant हमारे ready है लगने के लिए अब यहाँ पर pot size की बात करी जाए तो nearly 8-10 inches height वाला pot enough रहता है और एक rectangular pot ले लीजिए इसमें आप multiple strawberry ग्रो कर पाएंगे और यह actual तरीका यही होता है साथ में लगाने से यह benefit होता है कि pollinator जो भी आते हैं वो सारे plant को एक साथ pollinate कर देते हैं strawberry का plant हमेशा runner plant जरूर produce करता है तो इस तरह के rectangular pot आप हमेशा select करें इसमें runner plant बहुत सारे produce होजएंगे और आपको future में कभी strawberry का plant लाना ही नहीं पड़ेगा और अगर single size pot में grow करना है तो nearly 8 inches size का pot बहुत perfect रहता है diameter 6 inches होजएगा और depth कम से कम 8 inches इसमें आपका strawberry का plant बहुत अच्छे से strawberries देगा finally अपने plant को water पिलाइए और कम से कम एक सफते के लिए bright location पर रख दीजिए direction light में मत रखना क्योंकि अभी तो यह हमने report किये है करीब 3-4 दिन ही हुए थे और यहाँ पर आप देखें कितने ज़्यादा इसके अंदर weeds grow हो गया मतलब फालतों के खर-पतवार grow होने लग गया और वो हमारे plant को degrade कर रहे हैं उनकी health को और बेकार बना रहे हैं इसका बहुत अच्छा solution मैं आपके साथ share करता हूँ सबसे पहले सारी dead leaves आप remove कर दीजिए दोस्तो weeds या खर-पतवार की growing speed बहुत ज़्यादा fast होती है क्योंकि इनको survive करना होता है इन plants को पता होता है कि आने वाले समय में हम वैसे ही remove हो जाएंगे तो ये बहुत चल्दी लंबे बड़े हो जाते हैं अपनी roots फैला जाते हैं यहाँ पर दोस्तो हम use कर रहे हैं दान का भूसा आप यहाँ पर rice husk use कर सकते हैं कोकोपीड यूज़ मत करना क्योंकि इससे आपके strawberry खराब हो सकती है इससे दोस्तो दो से तीन फाइदे होते हैं एक तो आपके mulching हो जाती है प्लांट के अंदर ज्यादा water देनी की जूरत नहीं पड़ती है दूसरी बात यह है कि आपके strawberry direct soil को touch नहीं करेगी तो soil से आपके strawberry में fungus नहीं लगेगी और तीसरी बात यहाँ पर खर पत्वार बिल्कुल भी नहीं होगेगी दूसरा आप इस तरह से कोकोपीट की बनी हुई इस तरह की tray यूज़ कर सकते हैं जिसमें center में hole होता है और side से cut लगाव होता है जिससे आपके plant में ये easily गुज़ जाए बढ़ दोस्तों मैं इसको prefer नहीं करता हूँ क्योंकि काफी ज़्यादा costly भी होता है और ये एक समय के बाद खराब होई जाता है और तीसरा है आप polythine यूज़ कर सकते हैं polythine को same shape में काट दीजिए और अपने plant के साथ लगा दीजिए वो method भी सही है बड़ उसमें polythine थोड़ी सी गरम हो जाती है finally हमारे strawberry के plant कुछ ऐसे नसर रहे हैं देख रहे हैं दोस्तों काफी ज़्यादा खूप चुरत अब यहां पर हमें care भी इनकी तोड़ी सी कम करनी होगी क्योंकि हमने काफी ज़्यादा इनके अंदर rice husk या फिर गाये का बूसर डाल दिया है सही fertilizer अगर दिया जाए तो हमारे strawberry के plant बहुंच जादी हमारी seedling काफी ज़्यादा mature थी इसका मतलब और हमारे पास बहुत सारे strawberry के flower आर गए है bees, ants, birds सब आके pollinate करती है strawberry के flower को और उसके बाद ही हमें बहुत सारे strawberries मिलती है तो यह process एक natural process है कभी कभी हावा भी कर देती है natural pollinators को आपके garden में attract करना है तो definitely आपको flowering plant लगाने होंगे जिसमें बहुत सारा nectar आता हो एक बार pollinators अपना काम करते हैं तो हमारे पास बहुत सारी चोड़ी चोड़ी strawberries दिखने लग जाती है अब यहाँ पर दोस्तों आपको यह ध्यान रखना है कि पानी की कमी बिल्कुल नहीं होनी चीए क्योंकि strawberry में बहुत सारा पानी होता है और आपको plant को पानी अच्या से देना है और fertilizer की कमी नहीं होनी चीए fertilizer में आपको आगे बताऊंगा कैसे देना है Every strawberry plant का maturity level अलग होता है तो कुछ आपको जल्दी strawberries दे देंगे कुछ आपको late strawberry देंगे कुछ में flowering आ रही है कुछ में fruiting तक आ चुकी है यहाँ पर आप example देखी सकते हैं चलिए इसमें से कुछ एक red हो जाती है उसको harvest कर लेते हैं Finally हमारी एक strawberry हो चुकी है ready इसको चलिए harvest कर लेते हैं और साथ में अगर देखे तो बहुत सारी चुड़ी चुड़ी और strawberries भी हमें नजर आ रही है यहाँ पर आप दोस्तो sunlight की बात करते हैं Sunlight आपको winter season में कम से कम 4-5 गंटे की sunlight देनी है मतलब filter sunlight होगी तो बहुत अच्छा रहेगा Strawberry harvest करने के तीन तरीके होते हैं यहाँ पर अगर आपने बहुत जल्दी harvest कर ली तो आपको एकदम खटा बीटर टेस्ट आएगा अगर थोड़ा सा late harvest करी तो खटा मीटर टेस्ट आएगा और थोड़ा सा और late harvest करी मतलब उसको mature होने दिया डार्क रेड कराने दिया तो आपको हलका सा मीठा टेस्ट आएगा अब हमारे बड़े pot में भी काफी ज़दा में strawberries नज़ा रहें लगई है एक्चल में ज़दा space मिलती तो plant पहले अपनी roots spread करता है उसके बहादी fruiting flowering पर आता है तो छोटे pot में आपको जल्दी strawberry मिलेगी बड़े pot में बड़ी strawberry और size बड़ा मिलेगा वाव कितनी हमारे पास strawberries आचुकी चलिए इसको भी harvest करके इसका आज color check करी लेते हैं अंदर से कैसा है अगर strawberry के लिए best temperature की बात करी जाए तो 20 से लेके कम से कम 30 degree तक आप strawberry plant easily grow कर सकते हैं इसमें आपको काफी जदा strawberries मिलेगी और आपके strawberries बड़ी बड़ी और अच्छी भी आएगी so friends ये तो काफी जदा delicious strawberry नज़र आ रही है जल्दी से comment करिए कि किसको अभी के अभी strawberry खानी है comment section में आग लगाती जी first strawberry के साथ अब हमारे पास second batch ready हो चुका यहाँ पर हमारे पास कुछ multiple strawberries आ चुकी है हाला कि size थोड़ी छोटी है बट यहाँ पर कितनी जदा यह red है और perfect size में है यह size बिलकुल perfect है बगर इससे भी अगर बड़ी आपको strawberries चाहिए तो definitely आपको chemical fertilizer use करना होगा और strawberry plant को ground में grow करना होगा यह दोनों factor अगर मिल जाते हैं तो definitely आपकी strawberry का size just double हो सकता है बट अभी यहाँ पर हमारे पास organic और healthy strawberry है चलिए लाल लाल strawberry के लिए best fertilizer कौन सा आता है वो भी मैं आपको पता देता हूँ क्योंकि यहाँ पर plowering और fruiting continuously चल रही है यह दोस्तो black gold मतलब की काला सोना और यह best fertilizer है सारे micronutrients इसके अंदर available होते हैं जो आपके strawberry plant को चाहिए होता है इसका नाम है vermic compost vermic compost एक organic खाद है इसको आप घर पर भी बना सकते हैं और आप इसको market से भी खरीद के ला सकते हैं strawberry plant में ज़्यादा strawberry चाहिए तो आपको every 10 से 15 days में इस fertilizer को use करना है जिससे आपका strawberry plant healthy रहेगा और आपको बहुत ज़्यादा strawberries देगा finally अमरे दूसरे strawberry की plant ने भी strawberries produce करना start कर दिया और कुछ तो red भी हो गई है चलिए इन में से कुछ को harvest कर लेते हैं कि देखे अब बहुत सारे flower भी है fruits भी है और अब तो every 2-3 raise में हमें regular basis पर strawberries मिल नहीं वाली है गर पर हमने grow कर ये strawberry बड़ यहाँ पर हमने size में बिलकुल भी compromise नहीं करा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना अच्छा size मिला है में strawberry का काफी ज़्यादा better size है और यह taste में भी काफी ज़्यादा better है अब यहाँ पर दोस्तो मुझे और मेरी family को बाहर से राने की जोरती नहीं परती है क्योंकि मैं घर पे ही strawberry grow कर देता हूँ प्लांट को आप summer season में च्छाया में रखना तो आपको strawberry मिलती रहेगी और आपके पत्ते जलेंगे नहीं method number two है दोस्तों आपको market से strawberry लेके आनी है और इसके skin के अंदर से ही आपको इसके seeds निकालने है strawberry के seeds उसकी skin के उपर होते हैं मतलब पहला ऐसा fruit है जो अपने seeds बाहर के तरफ रखता है तो कहां आप एक एक करके नाकों से खुरे चोगे इसका एक method होता है आप एक plain white paper ले लीजिए और उसमें आप अपने strawberry के छिलके बाहर की तरफ की जो पील होती है उसको काट काटके इसके उपर चिपका दीजिए चिलके उतारते हैं एक चिज़ का दियान रखना एक तो knife आपका kitchen वाला लेना ताकि आप अंदर वाला हिससा उसका खा सके एक दिन का sun dry enough रहेगा आपके strawberry के चिलके सूख जाएंगे और आप इनके seeds बहुत easy way में निकाल सकते हैं बस हाथों से हलका सा प्रेस करिए और आपके सारे के सारे seeds आपके paper में से निकल कर आपके जो भी bucket है उसमें आ जाएंगे राई के दाने जितने चोटे इसके seeds होते हैं तो बहुत अच्छे से इनको tackle करना क्योंकि इदो अदर गिर गए तो ये मिलेंगे भी नहीं अब बड़ी असा seedling soil mix बनाईए और अपने seeds इसमें लगा दीजिए पानी की मातरा अच्छे से maintain करके रखना क्योंकि moisture इनको बहुत पसंद होता है seedling soil mix आपको हमारे soil mix वाले वीडियो में मिल जाएगा जो इससे पहले हमने upload कर आए अब बस सारे seedling को इदाओदर sprinkle कर दीजिए अपने pot में और ध्यान रखना एक दूसरे के ओपर overlap ना करें finally seedling soil mix की half inches की layer बनाईए और बस आपके seedling ready to grow है पानी डालिये motion maintain करके रखिए और bright location पर रख दीजिए आपके चुटे-चुटे plants कोची दिरों में आपको नजर आ जाएंगे हमारी मिट्टी बाहर ना निकले और बस अपने plant को लगा दीजिए अब plant को लगाने का तरीका आप देखना हम सारे plant ऐसे लगाते हैं जो pot की edge से थोड़े से नीचे हो बर strawberry plant में उल्टा होता है इसको अपकी pot की edge से थोड़ा सा उपर कब से कम एक से दू इंच उपर लगाना होता है आप यहां से बेटर समझ पाएंगे इस एंगल से strawberry का crown हमेशा soil से एक इंच उपर रहेगा इससे इसके अंदर fungus की problem नहीं लगेगी क्योंकि इसके अंदर एक stem तो होता है नहीं का हाला कि आपके strawberry को आपको बचाना हो तो आप plastic polythine से इसको cover करके बचा सकते हैं कुछ ऐसे एंड जब आपका plant आपको बहुत सारे strawberries दे आप उसे harvest करिए और delicious strawberries खाईए तो friends comment करके जरूर बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा और strawberry किस किस को पसंदे मुझे भी बताना क्योंकि मुझे तो काफी ज़दा पसंदे इसले में every year इनको grow करता रहता हूं और definitely harvest करके खाता रहता हूं वीडियो देखने के लिए thank you मिलेंगे next वीडियो में तब तक कि लिए bye bye और अपना ध्यान रखना और अपनी family का भी ही